Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सलाम, नमस्ते, राधे राधे। दुआ करता हूँ आप अपनी जिंदगी में खुश रहने की कोशिश करते होंगे। आज इस tarot कार्ड में हम फिर से एक बार चेकआउट करेंगे कि इस वक्त आपके पार्टनर क्या सोच रहे, उनकी फीलिंग्स, current feelings क्या है, करंट इमोशंस क्या है, या फिर उनके थॉट्स में, उनके विचार में क्या बदलाव आया है आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर। क्या वो निभाना चाहते हैं ये रिश्ता, या फिर रिश्ते में वापस आना चाहते हैं, जोड़ना चाहते हैं, जो भी दूरियां हैं क्या वो खत्म करना चाहते हैं, जानने की कोशिश करेंगे। आप अपने पार्टनर मेल हो सकते हैं, फीमेल, दोनों के लिए देख सकते हैं, सिंगल मैरिड भी हो सकते हैं, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। साथ ही साथ ऑल जोडियक साइंस के लिए है, यानी कि सभी राशि वालों के लिए रीडिंग होता है और टाइमलेस होता है। जब भी वीडियो देखेंगे आपको कुछ ना कुछ इसमें गाइडेंस मिलेगा, ये सिचुएशन के साथ आपके जरूर मैच करेगा। तो जो भी रेजोनेट होता है वही लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए। अगर आप पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं तो मेरा नंबर, व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन के ऊपर है, जहां पर सिर्फ आपको व्हाट्सएप करना है। अभी भी बहुत से लोग कॉल्स करते हैं, प्लीज कॉल मत कीजिए। तो चलिए जल्दी से पार्टनर को याद कीजिए। आज हम देखते हैं इस tarot कार्ड डेक से कि क्या है फीलिंग्स उनकी और वो क्या सोच रहे हैं, क्या बदलाव आएगा आपके रिश्ते में, ये जानने की कोशिश करेंगे। तो पॉजिटिव रहकर पार्टनर को जरूर याद कीजिएगा। उनका नाम लेंगे ना तब उनकी एनर्जी कनेक्ट होगी। angels मुझे प्लीज बताएं, जितने भी व्यूवर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं, उनके पर्सन, उनके पार्टनर की आज क्या है current feelings. Angels and divine मुझे प्लीज हेल्प करें। angels एंड universe मुझे प्लीज हेल्प करें। Thank you angels, thank you universe. सबसे पहला कार्ड हम लेंगे और देखेंगे। मूनलाइट का कार्ड यहाँ पर है, एन्चेंटेड, यानी कि देखने की हम कोशिश करेंगे, इसे क्लैरिफाई करेंगे कि क्यों ऐसा आया है, कि क्या इस जो पूर्णिमा है या जैसे कि मून एनर्जी क्या इफेक्ट करते हैं, क्योंकि ये मून डेक है तो इसमें से हम क्लैरिफाई करने की कोशिश करेंगे। मे बी का कार्ड, इंट्यूशन का कार्ड आया है। नेक्स्ट कार्ड इंट्यूशन, हो सकता है कि आज आप, आ, आपको आ, जैसे कि बहुत ज़्यादा याद आ रही है पर्सन की, और कहीं ना कहीं दोनों कार्ड्स मुझे कहते हैं कि जैसे कि डार्क है तो कहीं ना कहीं नेगेटिव थॉट्स बहुत हो सकते हैं, आपके पार्टनर के नेगेटिव सोच हो सकती है अभी भी इस वक्त वो नेगेटिव सोच रहे हैं कुछ ना कुछ, या कुछ गलत सोच रहे हैं आपके बारे में कि आपने ऐसा सोचा होगा, वैसा सोचा होगा, और आपका इंट्यूशन आपको कुछ ना कुछ कहने की, कहीं ना कहीं आपका जो इनर वॉइस है ना, वो आपको कुछ ना कुछ कहने की कोशिश करता है। यहाँ पर बहुत से लोग दो तारीख को बॉर्न हो सकते हैं, बीस तारीख को बॉर्न हो सकते हैं। Moonlight serenade change your tune का कार्ड आया है।
लगता है आपको थोड़ा सा ना चेंज लाना पड़ेगा अपनी सोच में, आ, अपने एटीट्यूड में, आपके जीने का जो अंदाज है, लाइफस्टाइल, थोड़ा सा चेंज आपको ज़रूर करना होगा, क्योंकि वैसा ही रोज आप नहीं सोच सकते, कुछ हटके सोचना होगा अपनी ज़िंदगी के बारे में, क्योंकि यहाँ पर हम पर्सन की आपकी फीलिंग्स चेकआउट करेंगे। एक्सेप्ट हेल्प, इन का कार्ड है ये, इन एनर्जी, यिन यांग होता है एनर्जी, तो ये कार्ड है जहाँ पर एक्सेप्ट हेल्प यानी कि लगता है कि मदद लेने का वक्त अभी आ चुका है, या कोई आपको universe हेल्प करेगा इस रिश्ते में आगे बढ़ने के लिए, आपको रास्ता दिखाने की कोशिश करेगा, ये मुझे यहाँ पर फील होता है। नेक्स्ट कार्ड जो है वो दो कार्ड्स आ चुके हैं, जो कि है cold moon, face your fears. हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा डर सा लगता है आजकल आ, कि ये पर्सन के साथ रिश्ता आपका खत्म ना हो जाए, मतलब खोने का डर, आपके पार्टनर को खोने का डर मुझे दिखाई देता है कि आप नहीं खोना चाहते इस पर्सन को। और नेक्स्ट है ब्लड मून यानी कि करेज, आप सामना करने की जरूरत है इस रिश्ते में, जो भी होगा आप हमेशा भगवान के ऊपर नहीं छोड़ सकते, लेकिन आप भी कुछ कोशिश करेंगे उसमें भगवान की, universe की ब्लेसिंग्स होंगी। तो ये मुझे लगता है करेज के साथ आपको आगे बढ़ना होगा, क्योंकि जिंदगी पता नहीं है कि किसकी कितनी होती है, ऐसा नहीं कि सभी लोग सौ साल जीते हैं। तो जो भी आपकी जिंदगी है ना उसमें खुशी होना बहुत जरूरी है। तो ये करेज का कार्ड है। अभी हम ये कार्ड्स जो हमने लिए हैं, क्योंकि चंद्रमा की एनर्जी ना, जैसे कि फुल मून होता है या पूर्णिमा होती है, उसके बाद घटता जाता है चांद, छोटा छोटा होकर फिर अमावस्या आती है, फिर से चांद बढ़ने लगता है और पूर्णिमा आती है, ये सिलसिला शुरू रहता है। तो वैसे जैसे जैसे मून की एनर्जी होती है वैसे वैसे इंसान की एनर्जी भी चेंज हो जा, हो जाती है, उसकी सोच भी बदलती है, रोज ये बदलाव आता रहता है। इसलिए तो हम कहते हैं ना कि कभी खुश होता है इंसान तो कभी दुखी होता है, सैड होता है, टेंशन होता है, ये चलता रहता है सिलसिला। तो हम क्लैरिफाई करेंगे ये कार्ड्स को कि क्या कहना चाहते हैं। सबसे पहले जो एन्चेंटेड आया था कार्ड, उसको क्लैरिफाई करेंगे। angels मुझे प्लीज बताएं एन्चेंटेड का कार्ड क्यों आया है, एन्चेंटेड का कार्ड क्यों आया है। एट ऑफ पेंटिकल्स और व्हील ऑफ फॉर्चून यहाँ पर आए। नेक्स्ट है इंट्यूशन, क्लैरिफाई करेंगे। इंट्यूशन का कार्ड angels मुझे क्लैरिफाई कीजिए, इंट्यूशन क्या है, इंट्यूशन की एनर्जी क्यों आया है, इंट्यूशन का कार्ड क्या कहना चाहता है angels मुझे प्लीज बताएं।
Seven of wands, emperor, okay. Change your tune का देखेंगे क्या कहना चाहते हैं universe. universe मुझे प्लीज गाइड करें, angels एंड universe मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं चेंज योर ट्यून क्यों, क्लैरिफाई कीजिए प्लीज। पेज ऑफ पेंटिकल्स और four of swords, okay. Face your fears, angels मुझे बताएं face of fears, face your fears. Queen of wands, exactly cards आ रहे हैं, देखिए क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। उसके बाद एक्सेप्ट हेल्प देखेंगे, एक्सेप्ट हेल्प, angels क्लैरिफाई कीजिए एक्सेप्ट हेल्प का कार्ड क्या कहना चाहता है। दो कार्ड्स अपने आप आए हैं, एग्जैक्टली जैसे कार्ड्स है ना वैसी एनर्जी आ रही है। देखिए यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स और वर्ल्ड, यानी कि बहुत ही पॉजिटिव और जो कि यिंग यांग यानी कि जो स्टार्ट है ना वो उसकी एनर्जी है। और नेक्स्ट है करेज, करेज को भी क्लैरिफाई करेंगे कि क्यों आया है करेज का कार्ड। angels मुझे प्लीज बताएँ करेज का कार्ड यहाँ पर क्यों आया है, क्या एनर्जी है, क्या कहना चाहता है, क्या मीनिंग है उसका। करेज कार्ड क्या कहना चाहता है मेरे व्यूअर्स के लिए। Wow, the hermit and three of wands, okay. Bottom of the deck lovers, क्या बात है, मतलब प्यार आपका किसी भी हाल में कम नहीं हो रहा है। ये पर्सन को जैसे कि आकर्षण जो है ना आपका वो है ही है यहाँ पर, भले ये पर्सन ऑन ऑफ सिचुएशन दे आपको या कुछ भी करे, ये पर्सन जैसे कि आपको भुलाना या फिर आ, आपके साथ रिश्ता तोड़ना, ये वो इतनी हिम्मत नहीं है आपके पार्टनर की, ये याद रखें उनकी हिम्मत नहीं है, ये एग्जैक्ट वर्ड है। वो उतना हिम्मत जुटाकर आपसे दूर जाने के बारे में नहीं सोच सकते। क्यों नहीं सोच सकते? क्योंकि आपने बहुत कुछ किया है इस पर्सन। जब आपके ऊपर किसी के एहसान होते हैं ना तो उस पर्सन को आप कैसे ना कैसे एक्सेप्ट करते हैं, या फिर उस पर्सन को आप जैसे कि तोड़ नहीं सकते, अपने आप से तोड़ नहीं सकते, वो रिश्ता तोड़ नहीं सकते, क्योंकि उस पर्सन ने आपको अपनी जिंदगी का एक बहुत ही ब्यूटीफुल टाइम दिया होता है, वक्त दिया है आपको, आपके पीछे वक्त बर्बाद किया है, आपने किया है आपके पार्टनर के पीछे, इसलिए ये पर्सन जुदा नहीं हो सकते। जुदा मतलब अलग हो सकते हैं थोड़े टाइम के लिए, टेम्पररी बेसिस पर अपने ईगो एटीट्यूड या नेगेटिव एनर्जी के वजह से, लेकिन रिश्ता तोड़ने की हिम्मत उसमें उनमें नहीं है। यहाँ पर जो सबसे पहले जो कार्ड एन्चेंटेड जो आया था उसको क्लेरिफाई किया है एट ऑफ पेंटिकल्स और व्हील ऑफ फॉर्चून, यानी कि मुझे ऐसा लगता है ना जैसे कि दोनों अलग-अलग हैं। आप देख सकते हैं कि दो मून्स हैं और दोनों हाफ हाफ है, अलग-अलग सेपरेशन है यहाँ पर। और सेपरेशन के वक्त मुझे ये लगता है कि पर्सन कहीं ना कहीं स्ट्रगल कर रहे हैं, यानी कि वो सेपरेशन जो है वो सहन नहीं कर सकते। दोनों में जो दूरियाँ हैं वो सहन शक्ति के बाहर है, वो नहीं कर सकते, इसका सामना नहीं कर सकते। क्योंकि हो सकता है कि उन्होंने भी नहीं सोचा था कि दूरियाँ इतनी हो जाएँगी, या आपने भी नहीं सोचा था कि दूरियाँ मतलब एक साल तक जाएँगी या जनवरी से स्टार्ट होंगी तो अक्टूबर तक चलेगी, ये नहीं सोचा था आपने। अब पहले जैसे ही आपको लगा होगा कि चलो ये हमेशा होता ही है, थोड़े दिन के बाद ठीक हो जाता है तो चलो, लेकिन इस बार नहीं हुआ है। ये मुझे यहाँ पर लगता है कि ये जो, जो दूरियाँ हैं बहुत ही ज़्यादा, और उसमें स्ट्रगल्स आपके और आपके पार्टनर के, लेकिन इसमें क्योंकि ये मुझे ये लगता है स्ट्रांगली कि ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन या सोलमेट कनेक्शन होने के कारण आप एक होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। वक्त बदलेगा, अभी जो वक्त है दोनों को दूरियाँ करके, मतलब आप दोनों अलग हैं और जब तक वो हाफ मून है दोनों, मतलब हाफ मून आप है और हाफ मून मिलकर एक फुल मून हो जाता है। चाँद के दो टुकड़े हैं आप, ऐसे सीधी लैंग्वेज में अगर बताऊँ यहाँ पर तो चाँद के दो टुकड़े आप हो, और जब दो टुकड़े एक हो जाएँगे तो पूरा चाँद हो जाएगा और उसकी रोशनी फिर ज्यादा होती है, खुशी होती है। तो ये मुझे दिखाई देता है। आप देख सकते हैं कि completion ten number exact cards आए, टेन नंबर कंप्लीशन को दिखाता है, मतलब ये जोड़ेगा आपको और रिश्ता जुड़ता ही मुझे नजर आता है। और ये रिश्ता जोड़ने का ना आपने बहुत मेहनत की है, आपने बहुत कोशिश की है, ये मुझे नजर आता है। हो सकता है कि उस वक्त पार्टनर थोड़े से कम पड़ गए रिश्ता जोड़ने में, उनकी मेहनत कम पड़ गई, लेकिन उनका प्यार कम नहीं हुआ। तो वो भी अभी कोशिश करेंगे कि इस रिश्ते को कैसे ठीक किया जाए। ये मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली लगता है। यहाँ पर ऐसे देखा जाए तो मेरे लिए आठ नंबर दस नंबर बहुत ही पॉजिटिव है, क्योंकि आठ नौ दस ऐसे आगे बढ़ रहा है धीरे धीरे आपका रिश्ता। हो सकता है ना कि जनवरी में रिश्ता खरा-, खर-, खराब हुआ था, खत्म हुआ था या ब्रेकअप हुआ था, और धीरे धीरे अगस्त आते आते कहीं ना कहीं आप एक दूसरे से धीरे धीरे बात कर रहे हैं, आ, कभी कभार मैसेज कर रहे हैं, धीरे धीरे करके अक्टूबर आएगा और अक्टूबर आने के बाद आपका रिश्ता फिर से जुड़ेगा। ये मेरा इंट्यूशन यहाँ पर स्ट्रांगली कहता है। नेक्स्ट जो कार्ड यहाँ पर जो आया है वो है इंट्यूशन का। और इंट्यूशन में कहीं ना कहीं आपका इंट्यूशन हो सकता है, आपके पार्टनर की सोच ये है कि आप उनको नहीं छोड़ेंगे, आप उनका वेट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं सेवन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी ये कहने की कोशिश कर रही है कि आप ट्राई कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं इस पर्सन के लिए कि वापस आएँगे। और आपके पार्टनर थोड़े से ईगो एटीट्यूड में मुझे दिखाई देते हैं जो कि वो खत्म करना चाहते हैं।
मतलब ईगो एटीट्यूड जब आपको होता है ईगो एटीट्यूड, तो उसमें रस जैसे कि रिश्ता आप नहीं निभा सकते। जब आप में ईगो एटीट्यूड है ना, तो सामने वाले से आप प्यार नहीं कर सकते। आपको ईगो एटीट्यूड अपने साइड में रखना होगा जब रिलेशनशिप्स की बात आती है, और ज़्यादा करके लव लाइफ में ईगो एटीट्यूड बिल्कुल नहीं चलता है। ईगो एटीट्यूड रिश्ते को ख़त्म कर सकता है। तो मुझे यहाँ पर आपको लगता है आपका इंट्यूशन स्ट्रांगली ऐसा मुझे लगता है ना, आपको लगता है आप फील कर पाते हैं, ये पर्सन की एनर्जी को फील कर पा सकते हैं पाते हैं, या इस पर्सन की एनर्जी को मतलब आप महसूस कर सकते हैं, क्योंकि ट्विन फ्लेम है आपका। तो ट्विन फ्लेम में आपको ऐसे लगता रहता है कि ये पर्सन आने वाले हैं, या आपको कुछ ना कुछ संकेत मिलते हैं, कुछ ना कुछ साइंस। अचानक आजकल इस पर्सन की बहुत सपने आते हैं आपको, हर बार आप सोने जाते हैं पूरा दिन इनके बारे में सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। पहले ऐसा नहीं था, पहले आपको जैसे कि ठीक है आएंगे तो देखेंगे, नहीं आएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता ऐसा। लेकिन आजकल ऐसा मुझे लगता है ये हफ्ते या पंद्रह दिन से ऐसी आपकी हालत हो सकती है जहां पर बार बार आपको सपने आते हैं, आपके पार्टनर के बहुत बुरे सपने आते हैं कि वो आपको छोड़कर जा रहे हैं या फिर वो आपके पास आ रहे हैं। तो ये इंट्यूशन आपको कहने की कोशिश करता है कि पर्सन अपना ईगो एटीट्यूड साइड में रख कर रखकर ये पर्सन कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपकी तरफ आने की कोशिश करते हुए नजर आते हैं, मेहनत करके इस रिश्ते को ठीक करने की कोशिश करेंगे, ये मुझे यहाँ पर फील होता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर कार्ड आया है वो है चेंज योर ट्यून। ऐसा देखा जाए तो ये मैसेज universe की तरफ से आपके लिए है कि चेंज योर ट्यून। आपको ट्यून तब चेंज करना है या अपना एटीट्यूड तब चेंज करना होता है जब कुछ भी काम नहीं करता ना, आपको पता है कि मेरे पार्टनर नहीं बदलेंगे, तो आप क्या सोचेंगे कि ठीक है वो नहीं बदलेंगे तो उनको जैसा चाहिए वैसा मैं बन जाता हूँ या बन जाती हूँ। ये आप करने की कोशिश करेंगे, यानी कि एडजस्टमेंट करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर मुझे एक न्यू बिगनिंग पाने के लिए आप, मुझे लगता है कि न्यू बिगनिंग नई शुरुआत है, और बहुत सोचने के बाद, बहुत ज़्यादा आपके पार्टनर डिप्रेशन में जाने के बाद ऐसा मुझे लगता है कि अभी वो फैसला कर चुके हैं कि आपके साथ उनको आगे बढ़ना है, इस रिश्ते में उनको जाना ही है, ये रिश्ते को वो क्लोज नहीं कर सकते, या फिर आ, कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि इस रिश्ते को ख़त्म नहीं करना चाहते, बल्कि अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहते हैं इस रिश्ते में और वापस आना चाहते हैं। तो मुझे चेंज योर ट्यून यही कहता है कि एक अच्छा वक्त है और ये पर्सन को जैसे कि दिन ब दिन कुछ ना कुछ इनको आ, एक सीख मिलती है कि उन्होंने क्या खोया और किसके वजह से खोया। हो सकता है कि ईगो एटीट्यूड या पर्सन का, आपके पार्टनर का गुस्सा बहुत तेज हो सकता है कि समझते नहीं है आपकी फीलिंग्स को या आप क्या कहना चाहते हैं, मतलब आपको बात करने का मौका ही नहीं देते, या फिर हो सकता है कि आप उनको कुछ कहना चाहते हैं उसके पहले ही वो निकल जाते हैं, सुनते ही नहीं है, जो कि एक तरीके से इंसल्टिंग भी है और आपको अपनी बात रखने का मौका भी नहीं मिलता। तो ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि पर्सन अभी आपकी सुनेंगे क्योंकि खुद शांत है। और जो आपका स्वभाव जो है ना कि हो सकता है कि आप बहुत बात करते हैं, जब भी पर्सन आते हैं तो आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं और इस पर्सन के साथ आपको बातचीत करना, सब कुछ शेयर करना बहुत अच्छा लगता है। लेकिन पर्सन ऐसे है ना कि थोड़े से इंट्रोवर्ट या कम बात करने वाले, या इनको ज़्यादा बात बड़बड़ ऐसा पसंद नहीं, ये हो सकता है। तो लेकिन अभी पर्सन को वही चाहिए, आपकी आवाज़, आपके साथ बात करना। अभी उनका मूड ऐसा है ना कि मैंने गलत किया है, आपको बात करने का मौका देना चाहिए था, या जो आपके दिल की बात है उनको सुनना चाहिए था, जो कि उन्होंने इग्नोर किया होगा शायद। नेक्स्ट कार्ड जो यहाँ पर आया है कि फेस your fears, उसमें नेगेटिव कार्ड्स आए हैं जैसे कि क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है और क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। तो यहाँ पर फेस ऑफ फियर्स मतलब आपको डर तो लग रहा है, लेकिन universe कहना चाहता है कि आप फेस कीजिए, आप अपने ऊपर भरोसा नहीं रखेंगे तो फिर कुछ नहीं हो सकता। आप हार नहीं मान सकते, आपको हार नहीं माननी चाहिए इस रिश्ते में। आपको अगर आगे जाना है तो आपको जैसे कि सामना करना ही होगा, बात कितनी भी बिगड़ी क्यों ना हो, आपको सामना करना हो। यहाँ पर मुझे ये भी लगता है कि फेस your fears, आपको डर है कि कोई आपके पार्टनर को हमेशा आपसे छीन ना ले, या आपके पार्टनर को भी डर है कि अगर उन्होंने आने में देरी कर दी आप आपके पास, या फिर ये जो no contact सिचुएशन जिद पकड़ कर बैठे हैं आपके पार्टनर, ईगो एटीट्यूड में बैठे हैं, और अगर उन्होंने सही समय पर वो नहीं ख़त्म किया, उन्होंने अगर इनिशिएटिव नहीं लिया कि मुझे जाना है इस रिश्ते में, अगर सोचकर ये सब कुछ ख़त्म करके एक नई शुरुआत नहीं की, तो हो सकता है वो वो सोचते हैं कि अगर ऐसा नहीं किया तो हो सकता है कि रिश्ता ख़त्म ही हो जाए। तो फियर्स है, डर है पर्सन को, आपके पार्टनर को, और कहीं ना कहीं अकेलापन भी मुझे यहाँ पर नजर आता है। एक तो डर है और दूसरा आपका अकेलापन मुझे नजर आता है कि हाँ, आप चाहते हैं कि कम से कम अभी तो पार्टनर आए, क्योंकि बहुत टाइम से ये पर्सन ने आपको बिना बताए या एग्जैक्टली वो क्या चाहते हैं वो नहीं बताया। इन्होंने ऐसा रिश्ता ऐसा तोड़ा है ना जैसे कि तोड़ा भी नहीं और जोड़ा भी नहीं, मतलब बीच रास्ते में आपको छोड़ा है या हंड्रेड परसेंट आपको नहीं छोड़ दिया। ऑन ऑफ सिचुएशन यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा दिखाई देती है और पार्टनर की मूड स्विंग्स भी बहुत ज़्यादा दिखाई देती है। आपके पर्सन बहुत ईगो एटीट्यूड या बहुत एग्रेसिव नेचर के हो सकते हैं या बहुत ही कम बात करने भी वाले हो सकते हैं। दोनों कार्ड दोनों कार्ड्स यहाँ पर है और ज़्यादा करके यहाँ पर फेमिनाइन एनर्जी आई है, तो ये मुझे कहते हैं कि फैमिली से बहुत प्यार है आपके पार्टनर को, मतलब फैमिली मतलब सब कुछ। अगर फैमिली इनको कहेगी आपको छोड़ने को, वो छोड़ने के लिए रेडी हो जाएंगे। वो अपनी खुशी के बारे में नहीं सोचेंगे, बल्कि फैमिली को कैसे खुश रखा जाए। फैमिली पर्सन हो सकते हैं, क्योंकि फेमिनाइन एनर्जी है तो फैमिली से अटैच, फैमिली से दूर जाना उनको पसंद नहीं। हो सकता है कुछ फैमिली बिजनेस हो आपके पार्टनर का, ये भी मुझे नजर आता है। तो फैमिली इंपॉर्टेंट है आज के रीडिंग में, ऐसा मुझे फील होता है। नेक्स्ट कार्ड जो आया है एक्सेप्ट हेल्प, और ये स्टार्टिंग की एनर्जी है। आप देख सकते हैं कि फुल मून है और अभी फुल मून की एनर्जी ये कहती है कि पॉजिटिव वाइब्स आपके रिश्ते में आ सकते हैं। हो सकते हैं कि अभी तक अटके हुए थे, ईगो एटीट्यूड में थे, पर्सन खुद से जाकर आपको कॉल मैसेज नहीं करते थे, या आप ही उनको हमेशा करते हैं, अभी भी करते होंगे, आप उनको ट्राई करते होंगे मैसेज करने के लिए, या अपने भाई के मोबाइल से, अपनी बहन के मोबाइल से उनको कॉल मैसेज भेजना, ये सब करते होंगे आप, ये मुझे फील होता है। तो यहाँ पर मुझे कंप्लीशन दिखाई देता है, या फिर किसी के हेल्प से, जैसे मैंने कहा ना कि आप अपने भाई के मोबाइल से, बहन के मोबाइल से करते हैं, अपने दोस्तों के मोबाइल से ट्राई करते हैं उनको कॉल करने के लिए, या वो ये समझते हैं ना कि उनके, जैसे कि आप दोनों के कॉमन फ्रेंड उनके साथ बात कर रहे हैं, लेकिन आप वहां रहते हैं देखने के लिए कि वो क्या रिप्लाई करते हैं, क्या आपको मैसेज करते हैं, ऐसे। यहाँ पर मुझे ये भी लगता है कि कोई फेक अकाउंट ओपन करके चैट कर रहा है। आप हो सकते हैं फेक अकाउंट ओपन करके पार्टनर की फीलिंग्स जानने के लिए उनके साथ चैट करते हैं, या फिर आपके पार्टनर एक फेक अकाउंट ओपन करके आपके साथ चैट करते हैं जानने के लिए कि आपके दिल में क्या है, आप क्या सोचते हो, ये सब कुछ उनको जानना है। लेकिन आगे वक्त जो है ना वो बहुत ही पॉजिटिव है। दोनों कार्ड्स ये बता रहे हैं मुझे कि ये अटूट रिश्ता है और इसी पर्सन के साथ आपकी शादी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, या फिर आपका रिश्ता रीयूनियन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। अगर फैमिली एक्सेप्ट नहीं कर रही थी आपको, या आपकी फैमिली आपके पार्टनर को, तो वो मान जाएगी इस रिश्ते को और शादी होगी। अगर आप ऑलरेडी मैरिड हैं तो रीयूनियन होगा और आगे तक रिश्ता जाएगा लॉन्ग टर्म। अगर और किसी टाइप का रिश्ता है, और किसी टाइप का रिश्ता यानी कि आप एक तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हो सकते हो, जैसे कि एक सिंगल है एक मैरिड है, या दोनों मैरिड है लेकिन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हो सकते हो, या आप सिंगल है और किसी डिवोर्सी से प्यार करते हो, ये हो सकता है। तब भी मुझे लगता है कि इस रिश्ते में आगे फ्यूचर है, क्योंकि किसी भी रिश्ते में आप जाते हैं ना तो वो आपको सिक्योरिटी चाहिए होता है कि ये पर्सन के साथ मैं जाता हूँ या जाती हूँ, लेकिन क्या ये पर्सन मुझे धोखा तो नहीं देगा, या जैसे कि अभी सपने दिखा रहे हैं, अभी उसकी मुझे आदत हो जाएगी और फिर बाद में वो मुझे छोड़कर ना जाए, ये डर बहुत रहता है।
तो अगर आपको ये डर है कि कहीं जैसे कि प्रॉमिसेस किए आपने किए या आपने अपनी दिल की बात रख दी आपके पार्टनर के सामने कि मुझे तुम्हारे साथ जाना है, तुम्हारे साथ रहना है, तुम्हारे साथ मुझे ज़िंदगी भर का रिश्ता चाहिए, भले मैं मैरिड हूँ या नहीं हूँ, आपने कहा होगा, तो कहीं ना कहीं वो एक डर मुझे लगता है, क्योंकि फियर का भी कार्ड है, तो एक डर है कि ये पर्सन आपको छोड़ेंगे न तो नहीं, या अभी अगर छोड़ा है, अभी अगर आपको no contact सिचुएशन दिया है, तो आपको ये लगता है कि आगे जाकर वही सिचुएशन ना रहे, आप चाहते हैं कि खत्म हो जाए, no contact है तो खत्म हो जाए, क्योंकि जो भी वक्त है वो आप चाहते हैं कि इस पर्सन के साथ आप आगे तक जाएं या पर्सन आपका साथ दे इस जिंदगी के सफर में, ये मुझे फील होता है। तो मुझे ऑब्वियसली ये लगता है ना कि पर्सन आपके एक स्ट्रॉन्ग डिसीजन ले सकते हैं इस रिश्ते के बारे में, जैसे कि उनको जाना है, कंप्लीशन करना है, क्योंकि वर्ल्ड का कार्ड ये कहता है ना कि कंप्लीशन, किसी की शादी होते हुए या शादी का कमिटमेंट अगर दिया था और बीच रास्ते में कुछ हुआ था, बीच सफर में कुछ हुआ आप दोनों के बीच, no contact हो सकता है या दूरियां बढ़ गई, ब्लॉक सिचुएशन, गुस्से में आकर कि मुझे नहीं होगा रिश्ता निभाना, ऐसा कुछ हुआ है तो नहीं होगा। हंड्रेड परसेंट आपके पार्टनर वापस आने के चांसेस है। यहाँ पर मुझे लगता है कि तीन हफ्ते के अंदर पार्टनर आपको कॉल मैसेज कर सकते हैं। तीन हफ्ते मतलब आपको तीन हफ्ते ही नहीं पकड़ना है, आज से लेकर इक्कीस दिन के अंदर हो सकता है, पांच दिन में, किसी को आठ दिन में, किसी को दस दिन में, ऐस इस तरीके से। और चार नंबर का कार्ड जो है वो ये कहने की कोशिश करता है कि चार हफ्ते में आपकी शादी फिक्स हो सकती है या अप्रैल तक आपकी शादी फिक्स हो सकती है, किसी के लिए जनवरी तक शादी फिक्स हो सकती है। नेक्स्ट कार्ड जो है वो है करेज और ब्लड मून है। यहाँ पर ऐसा लगता है ना जैसे कि बहुत ज़्यादा आपने वेट किया है या बहुत नेगेटिव एनर्जी है जहाँ पर आप अकेले पड़ गए हो और आपके पार्टनर भी बहुत ज़्यादा अकेले पड़ गए हैं, क्योंकि जब आपकी सोच गलत होती है या फिर आप अपने पार्टनर को नहीं समझते या फिर समझने का मौका ही नहीं देते या इंटरेस्ट नहीं लेते, तब किसी भी इंसान को आप जब नहीं समझते, उसको बात करने नहीं देते, उसके दिल में क्या है वो जानने की कोशिश नहीं करते, तो ऐसी दूरियां आ जाती हैं जहां पर ब्लड मून यानी कि तकलीफ बहुत ज्यादा बढ़ गई है पार्टनर की। मून तो है लेकिन ब्लड मून है, यानी कि बहुत ज्यादा तकलीफ, पेन, इमोशनल पेन हो सकता है आपके पार्टनर को कि वो कनेक्शन आपके साथ फील करते हैं लेकिन आपको अपना नहीं सकते या आपके साथ रिश्ता आगे तक लेकर नहीं जा सकते, इस तरीके की फीलिंग्स है, क्योंकि उसको क्लैरिफाई किया है थ्री ऑफ वॉन्ड्स और हर्मिट। ये दोनों कार्ड्स अगर आप देखेंगे तो दोनों कार्ड्स में ऐसी एनर्जी है जहां पर पर्सन आपसे दूर है और रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे। दोनों कार्ड्स यहाँ पर आप देखेंगे सिमिलर एनर्जी है। एक कार्ड में पार्टनर लॉन्ग डिस्टेंस में है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, इस रिश्ते को निभाना चाहते हैं, इस रिश्ते वो इस रिश्ते में वो हंड्रेड परसेंट देना चाहते हैं। सीरियस होते हुए नजर आते हैं कि उन्होंने बहुत वक्त ज़ाया किया होगा आपको, जैसे कि अपनाने में, शादी की बात अगर आपने कही थी तो पर्सन की तरफ से बहुत ज़्यादा टाइम लिया हाँ कहने के लिए, या फिर शादी के बारे में बाद में देखेंगे, इस तरीके से टालते रहे बात को, ये मुझे दिखाई देता है। लेकिन हर्मिट कार्ड ये कहता है कि उनको आना है वापस आपकी तरफ, क्योंकि जो अकेलापन यहाँ पर मुझे दिखाई देता है वो बहुत ज़्यादा है। क्योंकि आप अकेले कुछ महीने रह सकते हैं, कुछ हफ्ते रह सकते हैं, सालों साल आप अकेले नहीं रह सकते। आपको पार्टनर की ज़रूरत पड़ेगी, एक ऐसे इंसान की आपको ज़रूरत पड़ेगी जिसका आपको सपोर्ट मिले, जो आपके सुख दुख में आपके साथ रहे। अगर पूरी दुनिया आपके खिलाफ हो तो कोई एक ऐसा इंसान हो जो कि आपका साथ दे या फिर आपको सपोर्ट करे। ये हर एक इंसान की ख्वाहिश होती है कि मुझे एक ऐसा लाइफ पार्टनर चाहिए, भले उसके पास धन दौलत नहीं है, ऐशो आराम नहीं है, लेकिन उसका साथ या उसका प्यार बस उतना काफ़ी होता है जीने के लिए। तो ये मुझे दिखाई देता है कि आपकी सोच जो है या फिर आपका स्वभाव जो है वो कहीं ना कहीं पर्सन को आपकी तरफ आने पर मजबूर करता हुआ नजर आता है। यहाँ पर अगर देखा जाए ना तो मून की एनर्जी मुझे स्टार्टिंग में ऐसी लगी कि जैसे कि no contact सिचुएशन है, दोनों अलग हैं और जब तक वो नहीं जुड़ता, आ, जैसे कि दो चांद के दो भाग हो चुके हैं और जब तक नहीं जुड़ता तो पूरा चांद नहीं हो सकता। तो ये मुझे आ, कार्ड में दिखाई देता है जहाँ पर वक्त बुरा है, लेकिन धीरे धीरे आप देखेंगे कि फुल मून तक हम पहुंच गए, यानी कि अभी भी उम्मीद है, रख सकते हैं आप कि पार्टनर कहीं ना कहीं आप में इंटरेस्टेड है, इस रिश्ते में इंटरेस्टेड है और उनको आना है। तो चलिए जल्दी से लकी नंबर्स की बात करते हैं। तीन नंबर, नौ नंबर, चार नंबर, इक्कीस नंबर आपके लिए लकी है, दस नंबर लकी है, चार नंबर लकी है, ग्यारह नंबर लकी है और तेरह नंबर भी आपके लिए लकी है। कुछ लव मैसेजेस देख लेंगे, पर्सन की हिडन फीलिंग्स के बारे में देख लेंगे कि क्या है वो हिडन फीलिंग्स जो कि उनके दिल में तो है लेकिन बता नहीं सकते। Today whatever I am it is all because of you only, यानी कि पर्सन को एहसास है कि जो भी आज वो है, हो सकता है कि अच्छी जॉब पर है या अच्छी पोजीशन पर है या सुखी है अपने जीवन में, वो कहीं ना कहीं आपकी वजह से। हो सकता है आपने बहुत हेल्प किया पार्टनर को, फाइनेंशियली हेल्प किया या इमोशनली सपोर्ट किया, या जब उनके साथ कोई भी नहीं था तो आप थे, तो ये कहीं ना कहीं उस पर्सन को एहसास है। Our, our love is stronger than the distance between us.
यानी कि पर्सन का ऐसा लगता है ना कि हमारे बीच दूरियां हैं, लेकिन हमारे जो प्यार है वो जोड़ कर रखा है दोनों के दिलों को, दोनों के दिल जो है वो जुड़े हैं प्यार की वजह से। तो प्यार खत्म नहीं हुआ ऐसा पार्टनर कहना चाहते हैं कि अगर आप सोचते हैं ना कि पार्टनर ने खत्म किया रिश्ता, तो प्यार तो है, दूरियां है, वो कहते हैं कि दूरियां अभी तो है हमारे बीच में, लेकिन प्यार खत्म नहीं हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे you are my first and last crush of my life. यानी कि अभी भी पर्सन आपको लेकर सीरियस है, वो कहना चाहते हैं कि आप ही हो मेरा पहला प्यार और आखिरी प्यार। तो ये मुझे लगता है कि बहुत ही गहरा सेंटेंस है कहने के लिए कि आपके सिवा वो ना ही किसी के किसी के बारे में सोच सकते हैं एज ए लाइफ पार्टनर, वो आपको ही देखते हैं एज ए लाइफ पार्टनर और इस रिश्ते को निभाना चाहते हैं। तो होप करता हूँ, सो आई होप कि ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट किया है, कुछ ना कुछ आपको गाइडेंस ज़रूर मिला है। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.